Hi everyone, welcome to SP chemistry classes. अभी हमारा coupling reaction वाली सीरीज चल रही है कंटिन्यू। हमने क्या क्या पढ़ लिया है? Heck coupling reaction कंप्लीट कर लिया, Stille coupling reaction हो गया, Suzuki coupling reaction हो गया है, Sonogashira coupling reaction. आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने वाली हूँ किसके बारे में, Sonogashira coupling reaction. तो ये जो Sonogashira coupling reaction है वो एक टाइप है क्रॉस coupling reaction का ही। यहाँ भी टू डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिक फ्रेगमेंट जो है वो अटैच होंगे एंड कार्बन कार्बन बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे, राइट। तो ये क्रॉस coupling reaction होता है। इसमें जो catalyst यूज़ करेंगे वो बाकी के जैसे ही paladium का catalyst ही यूज़ करते हैं एज ए catalyst. Paladium को कभी कभी या तो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में दे रखेगा वो, like P D P P S three whole four के कंडीशन में, या फिर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में वो दे रखते हैं हमारे एग्जाम में, ठीक है। इसमें हम कॉपर का एक कॉम्प्लेक्स यूज़ करते हैं जो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। अब उसका क्या यूज़ है, रिएक्शन mechanism जब मैं पढ़ाऊंगी तो आपको पता चलेगा। यहाँ पे जो कॉपर का कॉम्प्लेक्सेस है उसको यूज़ किया जाता है एज ए को catalyst, वो पार्टिसिपेट करता है, ठीक है, रिएक्शन में। तो यहाँ पे को catalyst के लिए हम कॉपर का प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट का कोई जो मोलिक्यूल है उसको यूज़ करेंगे। यहाँ पे कपलिंग होती है, किन के किन के बीच कपलिंग होता है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Sonogashira reaction जो होती है उसमें कपल्ड होते हैं कौन कौन, टर्मिनल एल्काइन विथ एलिल और एराइल हैलाइड। कोई भी टर्मिनल एल्काइल जो होते हैं, ठीक है, उसका कपल्ड होता है किसके साथ में, एरिल और एलाइल हैलाइड्स के साथ। रिएक्शन देखने से समझ आ जाएगा आपको। कोई भी मैंने एरिल या एराइल हैलाइड ले रखा है, उसके रिएक्शन करा रहे हैं किसके साथ में हम, टर्मिनल एल्कीन के साथ, सॉरी टर्मिनल एल्काइन के साथ। अब टर्मिनल एल्काइन के साथ जब हम इसके रिएक्शन कराते हैं in the presence of paladium complexes as a catalyst, कोई बेस यूज़ किया जाता है, साथ ही टी एच एफ यूज़ करते हैं, सोलवेंट यूज़ करते हैं, और मैंने बोल रखा था कि कॉपर का भी यूज़ किया जाता है, है ना। तो कॉपर जो है वो कॉपर आयोडाइड यहाँ पे ले लिया गया है, copper plus one oxidation state में है। तो जब इन सबके प्रेजेंस होता है तो यहाँ पे कार्बन कार्बन बॉन्ड्स का फॉर्मेशन होता है और ये फाइनल प्रोडक्ट हमको मिल जाता है। थोड़ा सा बात करें अगर इसके reactivity order की, तो reactivity order ना, अच्छा ठीक है, इसको मैं तब बताऊंगी जब आपको ना केमिकल रिएक्शन समझ आए, उसकी पूरी mechanism समझ आ जाए। catalytic cycle को समझने के बाद आपको समझ आएगा कि क्या क्या हम लेते हैं तो रिएक्शन फास्टर होगा और क्या चीज़ लेने से रिएक्शन स्लोअर होगा। तो reactivity order जो है वो मैं आपको समझाऊंगी आफ्टर catalytic cycle, ठीक है। catalytic cycle में जाएँ तो जैसे हमने पहले ही कर रखा था सारा कुछ वैसा ही होगा। यहाँ पे paladium का catalyst लिया जाएगा। paladium catalyst ने टू कोऑर्डिनेशन नंबर में अपना बना रखा है, हियर टू कोऑर्डिनेशन नंबर है इसका, कोऑर्डिनेशन नंबर टू है। इलेक्ट्रॉन सिस्टम की बात करूँ तो कितने होंगे अगर दोनों न्यूट्रल लिगेंड हो गए तो paladium का खुद का तो हो जाता है अपना टेन और दो न्यूट्रल लिगेंड्स है, मतलब यहाँ पे फोर्टीन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है ये।
ये कैसा है, 14 इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। साथ ही ये जो हम catalyst ले रखे हैं वो बिल्कुल एक्टिव फॉर्म में दिख रहा है। क्यों एक्टिव फॉर्म में दिख रहा है? क्योंकि वो अनसैचुरेटेड है, उसने अपने सारे बॉन्ड्स अभी बनाए नहीं है, उसके पास वैकेंट प्लेस है। साथ ही इसकी इलेक्ट्रॉन काउंट भी कम है। आपको पता है paladium जो होते हैं या तो 16 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के फॉर्म में स्टेबल होता है या फिर 18 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज के फॉर्म में। 14 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज फॉर्म है अगर किसी catalyst का तो वो क्या होता है, उसका एक्टिव फॉर्म होता है, राइट। तो ये उसका क्या है, एक्टिव फॉर्म है, ठीक है। अब होगा क्या, यहाँ पे जो मैंने catalyst ले रखा है उसमें सबसे फर्स्ट स्टेप में होगा oxidative addition reaction. First step में क्या होगा, ऑक्सीडेटिव कोई भी हैलाइड ग्रुप आएगा, एराइल हैलाइड ग्रुप कोई भी आएगा और उसका ऑक्सीडेटिव एडिशन हो जाएगा, ठीक है। तो the first step is the oxidative addition reaction. And what is the oxidative addition reaction, बार बार मैंने बता दिया है कि जब कभी कोई अनसैचुरेटेड कंपाउंड हो जिसके पास वैकेंट प्लेस है, इनकमिंग ग्रुप जो है वो ऑक्सीडेशन को बढ़ाते हुए उसके साथ ऐड हो जाता है, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेटली भी अनसैचुरेटेड था, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट था ऐसे कंडीशन में, और साथ ही इसके ऑक्सीडेशन नंबर भी ज़ीरो थे। तो क्या हुआ, ऑक्सीडेशन स्टेट भी इसका ज़ीरो था। तो क्या हुआ, दो इनकमिंग ग्रुप आया, उसके साथ आके एडिशन हो गया। एडिशन हुआ तो उसने ऑक्सीडेशन नंबर को भी इंक्रीज़ किया, कोऑर्डिनेशन नंबर को भी इंक्रीज़ किया और साथ ही इलेक्ट्रॉन काउंट्स को भी बढ़ा दिया। This type reaction is called oxidative addition reaction. यहाँ पे होता है आपको ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शन। बाकी साइकिल्स में भी पढ़ाया है और अच्छे से डिफाइन किया है ना, नहीं पता है तो आप देख लेना, Organometallic वाली सीरीज में मैंने डिटेल में बताया है what is the oxidative addition reaction, ठीक है। तो यहाँ पे होता है oxidative addition reaction. After reaction क्या होगा, कोऑर्डिनेशन नंबर सबसे पहले इंक्रीज हो गया, 2 से 4 हो चुका है। इलेक्ट्रॉन काउंट की बात करूँ तो इलेक्ट्रॉन अब 16 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज ये बन चुका है, है ना। ऑक्सीडेशन स्टेट भी प्लस टू बढ़ गया है इसमें, क्योंकि ऑक्सीडेटिव एडिशन है। इतना चीज़ें समझ आ गया। अब होता क्या है, जो हमारा एडिशन हुआ है वो हुआ है जब भी कभी कोई नया ग्रुप आता है और वो एडिशन करते हैं तो वहाँ पे कैसा बनता है हमारे पास, सीस टाइप का स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। अब ये बनेगा सीस स्ट्रक्चर। अब क्योंकि आगे भी हमें कोई ग्रुप को इन्वॉल्व करना है इसलिए क्या करेंगे, सीस ट्रांस आइसोमराइजेशन करवा दिया जाता है। तो जो सेकेंड स्टेप है वो कुछ स्पेशल नहीं है, यहाँ ओनली क्या किया गया है, सीस ट्रांस आइसोमेराइजेशन कराया गया है। और सीस ट्रांस आइसोमेराइजेशन में जो ग्रुप सीस में प्रेजेंट थे उनको ट्रांस में कर दिया गया है और ये भी जो सीस में प्रेजेंट थे उनको ट्रांस में मैंने चेंज कर लिया। अब है इंटरेस्टिंग चीज़ें, अब क्या होगा आगे देखते हैं। अब आने वाला है क्या हमारा एल्काइल ग्रुप, है ना। <clears throat> टर्मिनल एल्काइल ग्रुप जो है वो आने वाला है। अगर मैं बात करूं टर्मिनल एल्काइन ग्रुप की, तो टर्मिनल एल्काइन ग्रुप के पास होता है एसिडिक हाइड्रोजन। यहाँ पे मैंने ले रखा था कोई बेस, है ना। तो सबसे फर्स्ट स्टेप में होगा क्या, सबसे फर्स्ट स्टेप में मेरे पास जो टर्मिनल एल्काइल ग्रुप है, ऐसे मेरे पास जो टर्मिनल एल्काइल ग्रुप है उससे अटैच जो हाइड्रोजन है वो सबसे पहले तो किसी बेस से रिएक्शन करेगा, ठीक है। मैंने कोई भी बेस ले रखा है उससे रिएक्शन करेगा। जब बेस से कोई एसिडिक हाइड्रोजन रिएक्शन करता है तो ये जो बेस है ना वो इस हाइड्रोजन को ले लेता है, ले लेगा। और बिल्कुल इसी ही टाइम पे जैसे ही इसने इसको लिया तो बनने वाला क्या है मेरे पास, इसने इसको लिया तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, H प्लस को ले लिया तो नेगेटिव चार्ज बन जाएगा। बिल्कुल उसी नेगेटिव चार्ज से मेरा वर्क करता है को catalyst. उसी जो नेगेटिव चार्ज जनरेट हुआ है उससे जाके अटैच हो जाता है मेरा को catalyst. अब को catalyst हमने क्या ले रखा है, कॉपर आयोडाइड। अब ये जो कॉपर आयोडाइड है वो इससे रिएक्शन करके अब क्या बना लेगा, यहाँ पे, यहाँ पे ये बनाता है हमारा कॉपर का एल्काइल कॉम्प्लेक्सेस। क्या बना लेता है, एल्काइन कॉम्प्लेक्सेस ऑफ कॉपर, ठीक है, कॉपर का एल्काइल कॉम्प्लेक्सेस बनाता है। आगे क्या होगा रिएक्शंस में, ट्रांसमेटलेशन रिएक्शन होगा। आगे क्या होगा, अब इतनी चीज़ें तो समझ आई, क्या क्या क्यों यूज़ किया हमने, समझ आ गया आपको। यहाँ पे मैंने जो टर्मिनल अल्काइन है उनकी जो हाइड्रोजन है वो मोर एसिडिक होता है, उसके रिएक्शन बेस से कराया। बेस से कराते ही इसने एसिडिक प्रोटॉन को ले लिया। एसिडिक प्रोटॉन लेते ही यहाँ पे कार्बन एनायन का फॉर्मेशन होगा, क्योंकि यहाँ नेगेटिव चार्ज फॉर्म हुआ है तो कॉपर आके उससे अटैच हो जाएगा और कॉपर का एक अल्काइन कॉम्प्लेक्सेस का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। आगे की जो प्रोसेस है उसमें अब होगा क्या, ट्रांसमेटलेशन। देखो दो मेटल्स हैं, दो मेटल बन गए हैं ना, दो मेटल है, दोनों के पास अपना अपना लिगेंड है। तो यहाँ पे होगा ट्रांसमेटलेशन प्रोसेस, जो मैंने ऑलरेडी बहुत डिटेल में पढ़ाया है। ट्रांसमेटलेशन होगा और ट्रांसमेटलेशन में क्या होता है, मेटल जो है अपने लिगेंड्स को एक्सचेंज करते हैं, इज कॉल्ड ट्रांसमेटलेशन। या बोल सकते हो मेटल का एक्सचेंज होता है, या बोल सकते हो टू टू मेटल जो होते हैं वो अपने लिगेंड को एक्सचेंज करते हैं। अब होगा क्या, बस ये एक्सचेंज करेगा, एक्सचेंज करके क्यू एक्स बना लेगा, मतलब ये अपना ये वाला जो लिगेंड है उसको दे देगा इसको, और यहाँ से एक्स को ले लेगा इसको। तो जहाँ से मैंने एक्स निकाला, जहाँ से एक्स निकल रहा है बिल्कुल उसी पोजीशन पे ये जाके अटैच हो जाएगा। तो वही किया है मैंने, यहाँ पे paladium के पास चला गया ये लिगेंड और ये जो एक्स था वो आ गया कॉपर के पास। मतलब यहाँ पे ट्रांसमेटलेशन प्रोसेस होने के लिए यही ज़रूरी था, कॉपर को catalyst के रूप में हम लेते, ठीक है। तो ट्रांसमेटलेशन से हमें मिल गया क्या, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, दोनों लिगेंड एक दूसरे को सब्स्टिट्यूट कर दिए।
जैसे ही सब्सटीट्यूट हुआ, अब आगे के प्रोसेस में हमें तो बनानी है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट किसके किसके बीच बॉन्ड फॉर्म करनी है? बिल्कुल इस अराइल ग्रुप, ग्रुप और इस एल्काइन ग्रुप का ही तो बॉन्ड फॉर्म करनी है। और आपको पता है दो ग्रुप बॉन्ड फॉर्म तभी करते हैं जब दोनों एक दूसरे के कैसे हों, सीस पोजीशन में प्रेजेंट हो। जब दोनों एक दूसरे से सीस पोजीशन में प्रेजेंट हो तभी एक दूसरे के साथ बॉन्ड बना सकते हैं, है ना। ट्रांस पोजीशन में बॉन्ड बनाना पॉसिबल नहीं है। यही रीज़न है कि आगे फर्दर क्या होता है, सीस ट्रांस आइसोमेराइजेशन होगा एंड सीस ट्रांस आइसोमेराइजेशन से वापस वो अपनी पोजीशन चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद ये देखो ये आ गए अपने सीस पोजीशन पे। सीस पोजीशन पे आते ही आगे क्या होने वाला है आपका, रिडक्टिव एलिमिनेशन रिएक्शन। आगे क्या होगा, रिडक्टिव एलिमिनेशन रिएक्शन होगा, ग्रुप एलिमिनेट कर जाएगा, साथ ही साथ रिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे रिडक्टिव एलिमिनेशन रिएक्शन हुआ और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो गया। प्रोडक्ट क्या बन गया मेरा, A R R dash, this the product बन गया, कार्बन कार्बन बॉन्ड्स। प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हुआ और मेरा जो catalyst पोर्शन था वो एज इट इज़ हमको मिल गया। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे फर्दर ये 16 इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, वो आगे जाके वापस जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में हो गया, इसलिए इस प्रोसेस को क्या बोलोगे आप, रिडक्शन विथ एलिमिनेशन, या बोलते हैं एलिमिनेशन विथ रिडक्शन। एलिमिनेट भी किया ग्रुप और साथ साथ इस जो ग्रुप था उसका क्या हो गया, रिडक्शन हो गया। तो ये तो था आपका catalytic cycle ऑफ द किसका, sonogashira reaction. होप आपको समझ आ गया होगा कि होता क्या क्या है, कुछ भी नहीं है ज़्यादा। आप ये दो स्टेप को स्किप भी कर दो सीस ट्रांस आइसोमराइजेशन को, तो ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला। फर्स्ट स्टेप में ऑक्सीडेटिव एडिशन होगा, सेकेंड स्टेप में ट्रांसमेटलेशन होगा एंड थर्ड स्टेप में रिडक्टिव एलिमिनेशन हो जाएगा। तो आप ये बोल सकते हो कि रिएक्टिविटी किस पर डिपेंड करेगा, ओवरऑल ऑक्सीडेटिव एडिशन पे करेगा डिपेंड। तो बस उसी को देखनी है कि रिडक्टिविटी ऑर्डर क्या होता है। अगर मैं बात करूँ रिडक्टिविटी ऑर्डर्स की, तो रिडक्टिविटी ऑर्डर में अब मुझे समझ आ गया कि जिनमें ईजिली ऑक्सीडेटिव एडिशन होता है वही रिडक्टिव सॉरी रिएक्टिविटी ऑर्डर्स को डिफाइन करेगा, है ना। तो reactivity order की बात करें किसके बेसिस पे देखा गया है, aryl and vinyl halide towards the oxidative addition reaction. तो सबसे अच्छा होता है आपका विनाइल आयोडाइड, फिर होगा विनाइल ट्राइफ्लेट, फिर होगा विनाइल ब्रोमाइड, विनाइल क्लोराइड। मतलब विनाइलिक जो ग्रुप है ना उसके साथ अगर कोई हेलोजन अटैच है तो रिएक्शन को वो फास्टर देंगे। किसके कंपैरिजन में, अराइल, अराइल आयोडाइड, फिर अराइल ब्रोमाइड, फिर अराइल क्लोराइड। मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो विनाइल हैलाइड जो होता है, है ना, विनाइल हैलाइड जो है वो ज़्यादा फास्टर रिएक्शन करते हैं किसके कंपैरिजन में, एराइल हैलाइड के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये चीज़ें तो हो गया रिएक्टिविटी। आप कुछ एग्जाम्पल देखेंगे एंड कुछ क्वेश्चन के देखेंगे जो एग्जाम में आया हुआ होगा या जो लिंक करके आया हुआ होगा। डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन बनाएंगे अभी, बस वही प्रैक्टिस करनी है। catalyticreaction समझने के बाद इतना चीज़ तो समझ आ गया कि ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस तो है नहीं। ओनली क्या क्या स्टेप्स होते हैं, ऑक्सीडेटिव एडिशन होगा, ट्रांसमेटलेशन होगा, उसके बाद रिडक्टिव एलिमिनेशन करके ग्रुप को, प्रोडक्ट को बाहर निकाल दिया जाता है, होता है ऐसा। अब इसे पहचाने कैसे, तो पहचानने के लिए मेनली दो चीज़ें हमें याद रखनी है। एक तो इसके पास टर्मिनल एल्काइन ग्रुप होगा ही होगा, टर्मिनल एल्काइन ग्रुप होगा, बेस दिया रहेगा, बेस के साथ साथ कोई को catalyst दिया रहेगा कॉपर आयोडाइड टाइप का, और साथ ही आपके मेन catalyst जो कि paladium का होता है, राइट। तो इससे हमें समझ आएगा कि ये कौन सा रिएक्शन है, sonogashira से रिलेटेड रिएक्शन है। अब चलो कुछ रिएक्शन दे रखे हैं, इजी इजी है, तुरंत करते हैं। देखो यहाँ पे दे रखा है आपका कोई भी अराइल हैलाइड और यहाँ पे दे रखे हैं आपके एल्काइल ग्रुप, ठीक है। होगा क्या, सेम चीज़ें, यहाँ पे sonogashira के सारी कंडीशन फुलफिल है, डायरेक्ट प्रोडक्ट बना दे, क्योंकि अभी तो सीख लिया था आपने मैकेनिज्म कैसे होता है। तो ऐसा कुछ भी रिएक्शन दिखे जो बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता, पर हमें ऑर्गेनिक देखते ही ना टफ लगने लगता है। कुछ है नहीं, बस ये दे रखा है, यहाँ से हैलाइड दे रखा है, एक्स बाहर निकलेगा और यहाँ से ये ग्रुप दे रखा है, इसे डायरेक्ट जाके अटैच हो जाएगा। तो ये हो गया, ये ग्रुप बॉन्ड्स बनाएगा किसके साथ में, इन ट्रिपल बॉन्ड्स के साथ, और यहाँ से फर्दर आपका नेक्स्ट ग्रुप, बस बन गया प्रोडक्ट। तो इतना इजी सा तो हमारा प्रोडक्ट था। अगर हमें पता चल गया कि रिएक्शन कौन सी है, कुछ नहीं कराया, कार्बन कार्बन बीच में हमने कपलिंग करा दिया। कौन कौन से कार्बन के बीच कपलिंग करा दिया, तो एक ये था आपका और एक ये था, ये दो कार्बन के बीच हमने कपल करा दिया, क्रॉस coupling reaction, राइट। तो हमें समझ आ जाता है ऐसा प्रोडक्ट बनने वाला है। बिल्कुल वैसे ही अगर यहाँ की बात करें तो यहाँ पे सेम चीज़ें सारी कंडीशन दे रखी है। तो फर्स्ट में तो मेरे पास क्या बन जाएगा, फर्स्ट में बनने वाला है प्रोडक्ट, बहुत ईजी सा प्रोडक्ट बनने वाला है। सिंपल ये ब्रोमीन हटेगा और ब्रोमीन की जगह पे डायरेक्ट coupling reaction होगी। यहाँ पे मैं वो दिखा देती हूँ, ये ये दोनों कपल के आपस में, और ये तो वैसे ही रहेगा, अभी कुछ दिया नहीं है तो ये वैसे ही रहेगा, आर ट्रिपल डैश कुछ होने वाला नहीं है। पर ये बन गया मेरा क्या प्रोडक्ट ए। पर फर्दर उसने क्या किया है, प्रोडक्ट बी भी बनाया है। अब प्रोडक्ट बी बनाने के लिए उसने क्या ले रखा है, देखिए उसने लिखा है एन ए ओ एच ले रखा है और साथ ही एम ए ओ एच। अब आपको पता है इसके प्रेजेंस में होता क्या है, कुछ भी नहीं, ये ग्रुप रिमूव कर दिया जाता है और वहाँ पे हाइड्रोजन आके अटैच हो जाता है, राइट। तो जो प्रोडक्ट बनेगा, जो बी प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ नहीं है, ऐसे ही बनेगा, ये हो गया हमारा मेन ग्रुप, इससे अटैच्ड ऐसे, और ये हाइड्रोजन, दैट्स इट। तो ये तो बन गया मेरा बी प्रोडक्ट, ठीक है। इसकी बात करते हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंस रखता है, इसको समझना है हमको। यहाँ भी ज़्यादा कुछ हो नहीं रहा है, होगा तो sonogashira reaction ही, क्योंकि अभी भी वही चीज़ें दिख रहा है, कोई ग्रुप दिख रहा है हमको हैलाइड ग्रुप, और उसके साथ में टर्मिनल एल्काइन ग्रुप है। टर्मिनल एल्काइन ग्रुप जब इसके साथ अटैच होगा तो एक चीज़ याद रखना, क्योंकि यहाँ पे एल्कीन है तो ये एल्कीन के रिस्पेक्ट में क्या है, अपना स्टीरियो केमिस्ट्री मेंटेन करके ही रखेगा। जब भी मैं इस ग्रुप को इसके साथ अटैच कराऊंगी तो वो इस डबल बॉन्ड के रिस्पेक्ट में अपना स्टीरियो केमिस्ट्री मेंटेन करके ही अटैच होगा, इसमें कोई भी जो इसकी स्टीरियो केमिस्ट्री है उसमें चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है। जैसे अभी ये सीज फॉर्म में है तो बाद में भी वो सीज फॉर्म में ही रहेगा आफ्टर रिएक्शन। तो यहाँ पे जब आप प्रोडक्ट बनाओगे तो कुछ ऐसा होगा, ये आर है और जहाँ से एक्स ग्रुप निकला है बिल्कुल उसी ग्रुप से हमारा दूसरा वाला ग्रुप जो है वो आके अटैच हो जाएगा, आर डैश, समझ आया। और इधर वैसे के वैसे रहेगा, मतलब किसी भी टाइप की चेंजेस नहीं आएगी। तो ये एक चीज़ ये हो गया, थोड़ा स्टीरियोकेमिस्ट्री भी जान लिए। अब एक क्वेश्चन और कराती हूँ जिससे और क्लियर हो जाएगा और हमारा sonogashira reaction जो है वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। चल, एक क्वेश्चन है जो मैंने लिख रखा है वो मैं यहाँ पे लिखती हूँ और फिर बनवाती हूँ आपसे कि क्या होने वाला है। देखो, एक रिएक्शन है जिसमें उसने दे रखा है दो ग्रुप, फर्स्ट ऑफ ऑल दो हैलाइड्स ने लगा के दे रखा है, आयोडीन एंड क्लोरीन, ठीक है। थोड़ी देर पहले आपने देखा था किसका, जल्दी से थोड़ी देर पहले मैंने बताया था ना रिएक्टिविटी ऑर्डर्स, उसमें आपको पता चल गया था कि होने क्या वाला है। तो वहाँ से क्या होने वाला है आप जानते हो। फर्स्ट में ये जो हमारा टर्मिनल अल्काइन है वो किससे जा करके अटैच होगा, यही है। अब बाकी सारी चीज़ें दे रखा है उसने, आयोडाइड हो गया, सब कुछ दे रखा था, ठीक है। तो फर्स्ट क्या बनने वाला है तो पता चल ही गया। सेकेंड स्टेप में उसने क्या किया, सेकेंड स्टेप में उसने दे रखा था एन एच टू और साथ ही के ओ टर्सरी ब्यूटाइल, ठीक। तो आगे क्या होने वाला है वो भी समझ आना, आना चाहिए आपको। यहाँ से बनेगा एक product B and further product B के बाद आगे क्या होने वाला है और किस टाइप के प्रोडक्ट जो है वो हमको मिलेगा, ठीक है।
तो इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं था, ये हेट्रोसाइक्लिक रिंग बनाने की प्रोसीजर है। क्या बनाने का? हेट्रोसाइक्लिक रिंग बनाने का। चलिए देखते जाइए क्या बनने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे है, जब उसने सारा रिएक्शन दे रखा है और टर्मिनल एल्काइन भी दे रखा है, तो मुझे समझ आ गया कि कौन सा निकलेगा। तो मैंने थोड़ी देर पहले ही देखा था कि जो आयोडाइड आयोडाइड वाला होता है ज़्यादा रिएक्टिव होता है, है ना। तो ये अगर ज़्यादा रिएक्टिव है तो यही रिलीज़ कर देते हैं, उसको हटा देते हैं, तो वो तो निकल गया और उसके जगह पे हमारा आ गया terminal alkyl group R dash, sorry यहाँ पे दे रखा है उसने पीपी, फिनाइलिक ग्रुप दे रखा है, पीएच ग्रुप दे रखा है। बाकी सीएल वैसे के वैसे रहेगा और बाकी अभी इसमें कोई चेंजेस नहीं आने वाला। ये तो बन गया मेरा प्रोडक्ट ए, जो कि sonogashira यूज़ करके मैंने बनाया, ठीक है। उसके बाद उसने क्या किया रिएक्शन में, उसने दिया P H N S two, ये दे रखा है और साथ ही फर्दर कोई बेस दे रखा है, ठीक है। क्या होगा आगे के रिएक्शंस में, क्या होंगे, ये जो ग्रुप है वो अब क्लोरीन से हटा करके वहाँ पे अटैच हो जाएगा, होगा कि दिख रहा है ना भाई, सीधे सीधे ड्राइविंग फोर्स आपको समझ आ रही है, आगे कुछ नहीं होने वाला है। यहाँ पे चला जाएगा आपका एन एच टू और ये पी एच ग्रुप है ना, सेम चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगे हमारे पी एच ग्रुप और ये हो गया आपका रिएक्शन। यहाँ तक का रिएक्शन बन गया जो कि बी प्रोडक्ट है। फिर अपने आप आगे का रिएक्शन प्रोसीड्स होगा साइमल्टेनियसली, क्यों? क्योंकि यहाँ पे है लोन पेयर और लोन पेयर अटैक मारेगा। ये अटैक इसलिए मार सकता है क्योंकि यहाँ पे फेवरेबल प्रोसेस हो रहा है, फाइव मेंबर रिंग का फॉर्मेशन हो रहा है और बन जाता है हमारा हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड। हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड में फाइव मेंबर रिंग के साथ में नाइट्रोजन, इधर से तो हो गया आपका पीएच ग्रुप और यहाँ से भी पीएच ग्रुप है और ऐसे करके डबल बॉन्ड हमारा हेट्रोसाइक्लिक रिंग का फॉर्मेशन होता है इस प्रोसीजर से। तो ऐसे करके हम रिएक्शन कर सकते हैं और sonogashira reaction होप आपको समझ आ गया है, कहीं कहीं वो अप्लाई होता है, बस हमें पहचानना आना चाहिए, ठीक है। फिर ना बहुत सारे ऑर्गेनो जो रिएक्शन होते हैं वो बन जाते हैं।